गोंदिया स्थानीय फुलचोर ग्राम पंचायत कार्यालय परिसर में श्री गणेश ग्रामीण विकास शिक्षण संस्था गोंदिया द्वारा संचालित श्री गणेश एम्ब्रॉयडरी एवं स्टिचिंग प्रोड्यूसर कंपनी लिमिटेड के माध्यम से महिलाओं के लिए एम्ब्रॉयडरी कारागिर प्रशिक्षण शिविर व महिला सम्मेलन का आयोजन किया गया।
इस सम्मेलन का उद्घाटन जय जगत अंतर्राष्ट्रीय समन्वयक जिलकार हेरिस कनाडा के हस्ते अंतर्राष्ट्रीय गांधी विचारक व प्रसिद्ध चिंतक राजगोपाल पीवी की अध्यक्षता में किया गया, जबकि प्रमुख अतिथि के रूप में भी गणेश ग्रामीण विकास शिक्षण संस्था के सचिव विजय बहकार, सत्यप्रकाश मेहरा, रामचंद्र चंद्राकार, रामकृष्ण चौधरी, श्रीमती स्नेहा गौतम, ग्राम पंचायत सदस्य सुभान राव राहंगडाले सेवा सहकारी संस्था अध्यक्ष अशोक चन्ने, महात्मा गांधी विवाद मुक्त समिति अध्यक्ष Pankaj Badal, Sahas associate and Ekan enterprises company Wardha, Sagar Kakade company के मालिक वर्धा, कल्पना विजय बहकार, डॉक्टर सत्यप्रकाश व वैशाली भादाड़कर आदि उपस्थित थे। कार्यक्रम की शुरुआत अतिथियों के हस्ते महापुरुषों के तैल चित्र पर माल्यार्पण कर की गई। इस सम्मेलन को संबोधित करते हुए विजय बहकार ने कहा कि हमारी कंपनी महिलाओं की आय बढ़ाने के लिए प्रयास कर रही है। जिले में पहले दो लाख महिलाएं बीड़ी बनाती थी, लेकिन अब वही महिलाएं थैलियां व अगरबत्ती बना रही हैं। कंपनी के माध्यम से महिलाओं के बनाए गए प्रोडक्ट की बड़े पैमाने पर बिक्री होगी, जिससे महिलाओं की आय बढ़ेगी। महिलाएं कंपनी की योजनाओं का पालन करें। वहीं डॉक्टर सत्य प्रकाश ने अपने मार्गदर्शन में राजस्थान के भरतपुर जिले की महिलाओं की आत्मनिर्भरता की विस्तृत जानकारी दी। इसी तरह जीपकार हेरिस ने महिलाओं को एम्ब्रॉयडरी कारीगरी के हुनर आत्मसात कर बढ़िया उत्पादन निर्माण करने की सलाह दी, जिसने पूरी दुनिया में रोशनी फैलेगी। इस कार्यक्रम के अध्यक्ष राजगोपाल पीवी ने अपने मार्गदर्शन में कहा कि बड़ी कंपनी का निर्माण किया गया है, जिसके माध्यम से जिसमें हजार लोग सदस्य होंगे। इसका मतलब मजदूर नहीं, महिलाएं माध्यमिक बनेगी। उन्होंने कहा कि समस्या का समाधान कौन करेगा, इसके लिए महिलाओं की ओर देखा जा रहा है। गरीबी, नशा व पर्यावरण की समस्या हो, इसका समाधान महिलाएं करेगी। महिला केंद्र सोच परिवार से दुनिया तक महिलाओं का योगदान महत्वपूर्ण है। प्रस्तावना रेखा बानेवार ने रखी, जबकि संचालन शालू कृपाले ने किया। इस सम्मेलन में महिलाओं द्वारा उत्पादित अनेक वस्तु प्रदर्शन के लिए रखी गई थी। INBCN news के लिए गोंदिया से अभिषेक भटनागर की रिपोर्ट।